हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar, programming, web development, mobile application development and game programming trainer. चलिए ये सेशन में हमें समझना है कि store value in variable at run time मतलब क्या। तो जब हम प्रोग्राम को रन करते हैं और हमारी जो आउटपुट स्क्रीन आती है उसको हम रन टाइम भी बोलते हैं। तो रन टाइम पे हमें वेरिएबल के अंदर वैल्यू स्टोर करनी है। अब तक हम क्या करते थे, जब हम प्रोग्राम लिखते थे तभी उसके अंदर वैल्यू स्टोर कर देते थे, उसको हम बोलते हैं डिजाइन टाइम। तो वैल्यू को हम डिजाइन टाइम में भी सेट कर सकते हैं और रन टाइम पे भी सेट कर सकते हैं। तो रन टाइम पे वैल्यू को स्टोर करने के लिए हमारे पास एक function है, function का नाम है scanf। Function है मतलब round bracket start and stop semicolon. अब ये जो scanf function है उसकी लाइब्रेरी जो है वो stdio.h ही है, तो अलग से कोई लाइब्रेरी हमें इंक्लूड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसकी syntax में क्या है, तो राउंड ब्रैकेट के अंदर double quotation start and stop, same way printf के जैसा, और जो भी वेरिएबल के अंदर वैल्यू स्टोर करनी है उस वेरिएबल का कन्वर्जन कैरेक्टर, सपोज इंटीजर है तो परसेंटेज डी, और यहाँ पे scanf में हम कोई एक्स्ट्रा स्पेस या कुछ भी यूज नहीं करेंगे। Scanf को हमेशा एकदम कॉम्पैक्ट वर्जन में ही यूज करेंगे, टाइट वर्जन में यूज करेंगे। तो without space, without any message directly हम कन्वर्जन कैरेक्टर लिखेंगे एंड then double quotation के बाहर कॉमा, कॉमा करने के बाद वेरिएबल का नाम तो हम प्रिंटफ में लिखते ही है, जैसे वेरिएबल का नाम है ए, लेकिन scanf में आपको याद रखना है, scanf में जो भी वेरिएबल हम यूज करेंगे इसके पहले हमें एक सिंबल यूज करना है। इंग्लिश में हम इसको एंड सिंबल बोलते हैं, प्रोग्रामिंग में हम इसको एड्रेस सिंबल बोलते हैं। तो इसको हम ऐसा बोलेंगे एड्रेस ऑफ ए। तो आपको ये याद रखना है कि scanf में हमेशा एड्रेस यूज करना है, प्रिंटफ में यूज नहीं करना है। अगर scanf के अंदर आप एड्रेस स्पेसिफाई करना भूल गए तो एरर कोई नहीं आएगी, लेकिन जो भी वैल्यू हम स्टोर करेंगे वो ये वेरिएबल के अंदर स्टोर नहीं होगी, और जब तक वो वैल्यू स्टोर नहीं होगी तब तक वो ए वेरिएबल के अंदर रैंडम वैल्यू यानी गार्बेज वैल्यू कंसीडर होगी। इन शॉर्ट आपको ये याद ही रख लेना है कि scanf में एड्रेस स्पेसिफाई करना है, प्रिंटफ में एड्रेस नहीं लिखना है। ठीक है, तो ये function जब एग्जीक्यूट होगा तब क्या होगा, रन टाइम पे हमें यहाँ पे कोई वैल्यू प्रोवाइड करनी पड़ेगी। सपोज मैंने वैल्यू प्रोवाइड कर दी 500, जैसे ही वैल्यू प्रोवाइड कर दी तो उसका काम खत्म नहीं होता है। वैल्यू प्रोवाइड करने के बाद जब हम एंटर को प्रेस करते हैं उसके बाद ये scanf function का काम खत्म होता है। तो जब तक हम एंटर भी प्रेस नहीं करेंगे तब तक ये function का काम खत्म नहीं होगा, तो नेक्स्ट लाइन में आगे प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो आइए इसका प्रैक्टिकल देखते हैं तो ज्यादा समझ में आएगा। तो स्टार्ट।
File menu, DOS shell, mount D D drive, exit, new, hash include stdio.h, main function, curly bracket start stop, clear screen, save, D drive, courses, C plus plus को हटा देते हैं। प्रोग्राम का नाम ले लेता हूं scanf. तो एक वेरिएबल डिक्लेयर करता हूं मैं इंटीजर नंबर। चलो अब तक हम क्या करते थे, यहाँ पे वैल्यू स्टोर करा देते थे नंबर इज इक्वल टू हंड्रेड। इसको बोलते हैं हम डिजाइन टाइम। डिजाइन टाइम नहीं करना है, हमें रन टाइम पे करना है। तो इसके लिए scanf function round bracket start stop double quotation start stop percentage D क्योंकि इंटीजर वेरिएबल है, कॉमा कॉमा करने के बाद scanf है तो एड्रेस आएगा, तो एड्रेस ऑफ नंबर। अब यहाँ पे वैल्यू जब स्टोर करेंगे इसके बाद इसके बाद हमें मैसेज को प्रिंट कराना है, value of number is equal to यहाँ पे एक्चुअल वैल्यू तो percentage D new line comma करके नंबर। चलो सेव। अब ये प्रोग्राम कैसे एग्जीक्यूट होगा वो समझ लेते हैं पहले। तो सबसे पहले मेन फंक्शन से स्टार्ट होगा, एक वेरिएबल डिक्लेयर हुआ, आउटपुट की स्क्रीन क्लियर हो जाएगी। देन scanf, मतलब जब तक हम वैल्यू को प्रोवाइड नहीं करेंगे तब तक ये scanf फंक्शन का काम खत्म नहीं होगा, जब तक खत्म नहीं होगा तब तक नेक्स्ट लाइन में एग्जीक्यूशन नहीं होगा। तो यहाँ पे हम वैल्यू प्रोवाइड करेंगे, प्रोवाइड करने के बाद एंटर प्रेस करना है, एंटर प्रेस करने के बाद ये मैसेज प्रिंट होगा और यहाँ से ये प्रोग्राम एग्जिट हो जाएगा। चलिए चेक करते हैं, कंट्रोल एफ नाइन। देखो यहाँ पे जब तक हम वैल्यू को प्रोवाइड नहीं करेंगे तब तक वो प्रोग्राम आगे एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो मैं वैल्यू प्रोवाइड कर देता हूं, सपोज 5000। प्रोवाइड करने के बाद एंटर भी प्रेस करना है। जैसे मैंने एंटर प्रेस कर दिया तो मैसेज उसके बाद प्रिंट भी हो गया और एग्जिट भी हो गया। तो चेक करने के लिए alt F five, value of number is equal to 5000। ठीक है, अब फिर से एग्जीक्यूट करते हैं कंट्रोल एफ नाइन। अब देखो ये प्रोग्राम हमने बनाया है इसलिए हमें पता है कि यहाँ पे वैल्यू प्रोवाइड करनी है, लेकिन ये प्रोग्राम कोई थर्ड पार्टी यूज करता तो उसको पता नहीं चलता कि यहाँ पे क्या करना है, तो उसको हमें प्रॉपर गाइड देना पड़ेगा। तो गाइडलाइन देने के लिए हम क्या करेंगे, स्कैन करने से पहले एक मैसेज प्रिंट करते हैं, प्रिंटफ, मैसेज में इंस्ट्रक्शन लिखते हैं enter value of number is equal. तो पहले ये मैसेज प्रिंट होगा और एंड यूजर को इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी कि ये प्रोग्राम में करना क्या है। कंट्रोल एफ नाइन, देखो अभी क्लियर मैसेज आया एंटर वैल्यू ऑफ नंबर। तो कोई भी एंड यूजर को पता चलेगा कि यहाँ पे कोई नंबर प्रोवाइड करना है, then enter alt F five, value of number is equal to five thousand. फिर से एक बार रन कर लेते हैं, control F nine, two hundred, enter and alt F five. तो फ्रेंड्स ये scanf फंक्शन की प्रैक्टिस कर लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।